राम राम, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel Bhaderwahi queen vlog में। आप सब कैसे हैं? उम्मीद है आप सब अच्छे से होंगे और हम भी ठीक ठाक हैं। तो अभी मैं हूँ किचन में और हम कर रहे थे आज मक्की की उड़ाई, तो मैं अभी आई हूँ किचन में और सुबह का आटा लगा हुआ था यहाँ पर, तो मैं सोचा चपाती बनाती हूँ, बट वो हो गया हमारे khamiere वाला आटा, क्योंकि गर्मी बहुत है आजकल, काफ़ी दिन हो गए धूप निकली है, तो गर्मी से वो khamiere वाला आटा बन गया है। और अब चपाती तो हम उसकी बना नहीं सकते, और अब बनाएंगे हम की हम उनके भटूरे। और सोचा आपके साथ वीडियो शेयर करती हूँ मैं, क्योंकि अब बहुत कम लोग बनाते हैं, लेकिन पहले बहुत ज़्यादा लोग बनाते थे, पहले खाते थे ऐसे भटूरू बना के, अब कम कर दिया लोगों ने खाना, बट ये बहुत डाइजेस्टिव होते हैं और बहुत अच्छे होते हैं सेहत के लिए। तो चलिए आज के व्लॉग की शुरुआत करते हैं और भटूरू बनाते हैं। यहाँ पर मैंने आधा प्याज लिया हुआ है और लहसुन के पत्ते लिए हैं, धनिया लिया है, थोड़ी सी एक दो डाली मेथी की डाली इसमें, और ये सब हम मिक्स करेंगे। और मैंने यहाँ पर लिया है सिलबट्टा, मैं सिलबट्टे पे पीस रही हूँ इनको, आप चाहें तो प्यूरी भी बना सकते हैं इनकी। और इस तरह से इनको पीस के मैं इकट्ठा करके मतलब चटनी बना दूँगी इनकी, और फिर हम भटूरों में इनकी स्टफिंग करेंगे। तो ये लहसुन के पत्ते हैं, आप चाहें तो कोई भी स्टफिंग कर सकते हैं, अपनी मनपसंद की जो भी सब्ज़ी हो आपके पास आप वो इसमें डाल सकते हैं, जैसा आपको अच्छा लगे। और बहुत अच्छे होते हैं खाने के लिए टेस्ट। तो यहाँ पर मैंने डाली है अजवाइन, नमक, मिर्ची और मेथी के दाने। तो आपको जो भी मसाले पसंद हो, मतलब आप अपनी मर्ज़ी के हिसाब से स्टफिंग कर सकते हैं इसमें। तो ये हमारी चटनी बन के तैयार हो गई है और अब चलते हैं बनाते हैं भटूरू। तो मैंने भटूरू की स्टफिंग तैयार करके रख दी है और आग भी जला दी, तवा डाल दिया मैंने चूल्हे पे। तो अब बनाते हैं भटूरू। तो यहाँ पर आग जला दी मैंने और तवा गर्म हो चुका है। आटा भी मैंने लेके रखा है यहाँ पर, आप देख सकते हैं ये एकदम फ्लफी हो गया है आटा, खमीर आ गया है इसमें। और ये देख सकते हैं आप, जब भी आटा चेक करना हो आपने, आप देख सकते हैं वो अपने आप खींचे खिंच खिंचा सा होगा आटा और इकट्ठा बहुत जल्दी हो जाता है ये। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना भटूरू। और भटूरू हम हाथ से बनाएंगे, मतलब बेलन की कोई ज़रूरत नहीं होती है, हाथ से ही बनाएंगे। इस तरह से बनाएं, आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, गर्मियों में बहुत अच्छे होते हैं खाने के लिए। और पेड़ा बना के इस तरह से थोड़ा सा फ्लैट कर देना है इसको और इसमें स्टफिंग कर देनी है इस तरह से। और फिर से इसका एक पेड़ा बनाना है बंद करके अच्छे से।
इस तरह से। और बेलन की हेल्प ना लें क्योंकि बेलन से ये फट जाएँगे। तो इस तरह से बनाएँगे।
क्योंकि
बेलन से ये फट जाएगा और बेलन का यूज़ नहीं कर सकते इसमें। स्टफिंग इसकी बाहर निकल जाएगी तो इसको हम हाथों से ही इस तरह से बना लेंगे और बहुत अच्छे बनते हैं। तो जहाँ से आपको लगे कि स्टफिंग निकल रही बाहर, हालाँकि नहीं निकलती है, बट थोड़ी कहीं निकल जाए तो आप दोबारा थोड़ा सा आटा लगा लें, ये सूखा आटा, और ये हमारा भटूरू बन के तैयार है। तो हाई फ्लेम पे ही पकाएँ इस, पकाएँ इसको, क्योंकि लो फ्लेम पे ये कच्चा रह जाएगा। तो सजेस्ट करूँगी अगर आप चूल्हे पे बनाएँ तो ज़्यादा बेटर है, चूल्हे पे ज़्यादा अच्छे बनते हैं। तो एक साइड से ये पक चुका है और इसको पलट दिया मैंने, तो आप देख सकते हैं कितना मतलब कितना अच्छे से बना है एक साइड से और फ्लफ़ी फ्लफ़ी सी लग रहे हैं, आप देख सकते हैं। और एकदम ब्रेड की तरह मुलायम होते हैं और खाने में भी मतलब वैसा ही टेस्ट होता है, चपाती से ज़्यादा टेस्ट आता है इनमें, बस मेहनत ज़्यादा है। और फिर अब आप इसको चूल्हे में पकाएँ इस तरह से, और चूल्हे में डाल के तो और ज़्यादा टेस्ट होता है इसमें, क्योंकि ये आग में सेक से तपता है। तो ये देख सकते हैं आप दोनों साइड से अच्छे से पक चुका है हमारा। तो तो यहाँ पर सेम प्रोसीजर से मैं दोबारा से बनाऊंगी और भी, और हम बनाते रहते हैं। और ये स्टफिंग वाले मैंने एक दो बार पहले ट्राई किए थे तो मुझे अच्छे लगे, मैं सोचा आपके साथ भी शेयर करती हूँ, आपको भी अच्छे लगे तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा और ज़रूर बनाइएगा भटूरू, क्योंकि जो पहले की चीज़ें होती हैं ना इस टाइप की, जो भटूरू बनाए कुछ और बनाया, बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो हमें पता ही नहीं है कि बनती हैं। हम सोचते हैं पता नहीं कैसी होती, खाने में टेस्ट होता है या नहीं होता, बट टेस्टी होती हैं ये। तो सिर्फ बनाने का मतलब ये है कि बनानी चाहिए, बनाना छोड़ दिया हमने। तो इस तरह से आज भटूरू की रेसिपी आपके साथ शेयर की है, मुझे उम्मीद है आपको अच्छी लगेगी। और ये हमारे यहाँ पर भटूरू बन के तैयार हो गए, ये देख सकते हैं आप इस तरह से। और डार्क डार्क से थोड़े लग रहे होंगे आपको, क्योंकि ये आग में मतलब बनाए हैं थोड़े, तो थोड़े से डार्क तो हो ही जाते हैं, बट टेस्टी बहुत ज़्यादा थे। जैसे कि आजकल गर्मियाँ हैं और गर्मियों में ये ऐसी चीज़ें ज़रूर ट्राई करनी चाहिए, क्योंकि ये गर्म नहीं होते हैं, चपाती हमारी गर्म होती है तो ये भटूरू गर्म नहीं होते हैं। और अब मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ और आप स्टफिंग देखिए, एकदम फ्लफ़ी फ्लफ़ी से लग रहे हैं, ये देख सकते हैं आप, और बहुत ज़्यादा टेस्टी बने थे। तो आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा।
ये देख सकते हैं आप। तो अभी मैं खा लेती हूँ खाना और आप मुझे ज़रूर बताना आपको कैसी लगी हमारे भटूरू। और अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा और चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।